हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को टेन ऐसे फ्लावरिंग वाले प्लांट्स के नाम बताने वाली हूँ जिनकी कटिंग आप इस समय फरवरी या फिर मार्च में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जहाँ पर बहुत ही जल्दी गर्मी आ जाती है, मतलब फरवरी लास्ट तक वहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगती है, तो वो लोग अभी मतलब कि फरवरी स्टार्टिंग में ही इन सभी फ्लावरिंग वाले प्लांट्स की कटिंग को लगा लें। और जहाँ पर थोड़ी सी लेट में मतलब कि मार्च लास्ट या फिर मार्च फिफ्टीन मार्च के बाद अगर वहां पर गर्मी आती है तो वो लोग मार्च में भी इसकी कटिंग को लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो टेन फ्लावरिंग वाले प्लांट्स कौन कौन से हैं जिनकी कटिंग हम फरवरी या फिर मार्च में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी न्यू वीडियोस डालूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले है ये rose का प्लांट। rose जो होता है ये विंटर्स में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और समर में भी फ्लावरिंग करता है, तो आप इसकी कटिंग इस समय लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, सेकेंड नंबर पे अगर हम बात करें तो फ्लावरिंग वाले प्लांट्स में तो chandni का प्लांट, ये फिलहाल डबल chandni का प्लांट है, लेकिन इस समय आप सिंगल chandni और डबल chandni दोनों ही फ्लावर्स की कटिंग्स को लगा सकते हैं। और इनके जो फ्लावर्स होते हैं वो व्हाइट कलर के होते हैं और सिंगल chandni के छोटे फ्लावर्स होते हैं और डबल chandni के मल्टी पेटल्स होते हैं और थोड़े से बड़े का साइज में होते हैं। तो इस समय हम इसकी कटिंग्स को भी लगा सकते हैं। फ्रेंड, थर्ड नंबर पे है मोगरा। मोगरा सभी को बहुत ही पसंद होता है इसका फ्लावर और इसकी जो स्मेल होती है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है। तो विंटर्स में ये प्लांट, ये देखिए इसकी जो लीव्स हैं वो कुछ खराब हो जाती हैं, बट इस समय आप इसकी हार्ड प्रूनिंग कर दीजिए और इसकी कटिंग्स को लगा लीजिए और समर में ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करेगा। फ्रेंड्स, फोर्थ नंबर पे alamanda. alamanda के फ्लावर्स जो होते हैं वो बहुत बड़े बड़े साइज के खिलते हैं और ये एक बेल है और इसमें बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। तो इस समय हम इसकी भी कटिंग को लगा लेंगे तो इसका भी प्लांट बहुत ही जल्दी ग्रो होता है और सो बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाती है। आप इसके प्लांट को पॉट में भी लगा सकते हैं या फिर आप इसे गार्डन में भी लगा सकते हैं, दोनों ही जगह पे बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। फ्रेंड्स, फिफ्थ नंबर पे hibiscus. hibiscus भी जो फ्लावर्स होते हैं इसके सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये मेरा पिंक कलर का जो hibiscus आता है ना बड़े बड़े साइज में, वो वाला hibiscus है और इस पर भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो इस समय आप इसकी भी कटिंग को लगा सकते हो और इसकी हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं। तो मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग कर दी है और इसकी कटिंग्स को भी मैंने बहुत सारे लगा लिया है। तो इस समय आप इसकी भी कटिंग को लगा सकते हैं। सिक्स नंबर पे gandhraj का प्लांट। तो gandhraj प्लांट की जो कटिंग है उसको भी हम इस समय लगा सकते हैं। इसके फ्लावर्स जो होते हैं वो बड़े साइज में खिलते हैं और जो इसकी स्मेल होती है वो बहुत ही अच्छी लगती है। ये आप प्लांट अगर कहीं पर भी रखे हैं तो उसके आसपास का जितना भी एटमॉस्फेयर है सभी बहुत ही अच्छे से स्मेल करने लगता है। तो इस समय हम इसकी भी कटिंग्स को लगा सकते हैं और ये बहुत ही जल्दी फिर ग्रो भी होने लगता है।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट नंबर पे plumeria pudica. Plumeria pudica जो है उसे नाग champa का भी कहा जाता है और इस समय जब विंटर्स रहते हैं तो ये देखिए इसकी जितनी भी लीव्स हैं सब गिर जाती हैं इसको, और अगर आपने इसको उस समय इसकी कटिंग कर दी तो ये प्लांट जो है वो ऊपर से खराब भी होने लगता है। तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है, आप इसकी हार्ड प्रूनिंग भी कर दीजिए और इसकी जो कटिंग्स है उसको भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा जो प्लांट है ये आप देख रहे हैं कि इसकी सारी लीव्स जो है वो गिर गई हैं, तो मैं अब इसकी हार्ड प्रूनिंग कर दूंगी और हार्ड प्रूनिंग करने के बाद जितनी भी कटिंग्स निकलेंगी फिर हम उसे लगा देंगे। तो इस समय हम इसकी भी कटिंग्स को लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट नंबर पे bougainvillea. वैसे तो bougainvillea जो है ये विंटर्स में भी बहुत अच्छे से खिलता है और समर में भी। तो विंटर्स में भी इसकी कटिंग्स को लगाते हैं या फिर रेनी सीजन में, तो इसकी जो कटिंग्स है वो बहुत ही जल्दी खराब हो जाती है, जल्दी लगती नहीं। लेकिन ये जो टाइम है फरवरी का जो मंथ होता है उसमें इसकी जो कटिंग्स होती है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होती है। तो जिनकी भी कटिंग्स नहीं लगती है bougainvillea की वो इस समय जरूर ट्राई करें। इस समय अगर वो bougainvillea की कटिंग्स को लगाएंगे तो हंड्रेड परसेंट उनकी जो कटिंग है वो सक्सेसफुल रहेगी। तो bougainvillea की कटिंग्स को लगाने का ये बहुत ही अच्छा टाइम है। और मेरे पास इसके पिंक और व्हाइट कलर के प्लांट्स हैं, बट अभी इसमें बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हुई है क्योंकि इस बार बिल्कुल भी धूप नहीं आई जहाँ पे मैं अपने प्लांट्स को रखती हूँ। तो इसके लिए फ़िलहाल बहुत ही अच्छी सनलाइट की ज़रूरत होती है। bougainvillea के प्लांट्स को सनलाइट बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो इसको आप जहाँ भी इसकी कटिंग्स को लगाएं, कटिंग्स जब हल्के से ग्रो होने लगे तब आप इसे फुल सनलाइट में रख दीजिए, तभी इस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी। फ्रेंड्स, नाइन्थ नंबर पे champa के प्लांट। champa की जितनी भी वैरायटीज़ होती हैं सभी की कटिंग को आप इस समय लगा सकते हैं, क्योंकि जो champa का प्लांट है वो विंटर्स में बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं करता और उसकी जो लीव्स हैं वो देखिए इस तरह से ख़राब हो जाती हैं। आपका जो प्लांट है उसकी सभी लीव्स गिर जाती हैं और सिर्फ जो हमारा प्लांट है सिर्फ वही रह जाता है। तो फिलहाल इस समय आप इसकी चाहें, अगर आपके पास बड़ा प्लांट है तो आप उसकी हार्ड प्रूनिंग करके उसकी कटिंग्स को लगा सकते हैं। तो हम इस समय इस फ्लावर की भी कटिंग्स को लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट टेंथ नंबर पे है हमारा purple heart का प्लांट। purple heart का जो फ्लावर्स होते हैं वो छोटे छोटे पिंक कलर्स में खिलते हैं। इस समय इसकी भी कटिंग्स को लगा सकते हैं। अगर आपका प्लांट बहुत ज़्यादा बुशी हो गया है, बहुत ज़्यादा घना हो गया है तो आप उसकी अच्छे से प्रूनिंग कर दीजिए। और जहाँ से इसकी ग्रोथ होती है वहाँ पर छोटे छोटे से रूट्स निकले होते हैं, आप चाहें तो वहाँ से ही इसकी कटिंग को कट कर लीजिए और इसको लगा दीजिए और बहुत ही जल्दी इसका जो प्लांट है वो बुशी हो जाता है और उसमें बहुत सारे फ्लावर्स निकलते हैं छोटे छोटे पिंक कलर के, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो तो फ्रेंड्स, ये 10 ऐसे फ्लावरिंग वाले प्लांट्स के नाम थे जिनकी कटिंग हम इस समय फरवरी या फिर मार्च में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अब हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।